नमस्कार। अगर आप एक राजस्थान सरकार के राज्य कर्मचारी हैं और सेवा काल के दौरान किसी भी प्रकार के शैक्षणिक या प्रशैक्षणिक डिग्री या फिर किसी भी अन्य प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस वीडियो में हम समझेंगे कि सेवा के दौरान यानी कि सेवा में रहते हुए आपको कौन सी परीक्षाओं की विभाग से अनुमति लेनी अनिवार्य है और कौन सी परीक्षाओं की अनुमति अनिवार्य नहीं है। अगर अनिवार्य है तो उसकी प्रोसेस क्या रहती है, संपूर्ण चर्चा हम इस वीडियो के माध्यम से करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर आप एक राजस्थान सरकार के राज्य कर्मचारी है, नवनियुक्त है और आप मान लीजिए आप ग्रेड थर्ड के रूप में नियुक्त हुए और आपकी सामान्य योग्यता है वो बीए या बीएसटीसी या बीएड है, तो ऐसी स्थिति में आपको अपने जीवन में आगे बढ़ने के लिए कई प्रकार की परीक्षाएँ भी देनी पड़ सकती है। तो ऐसी स्थिति में जब आप सेवा में रहते हुए किसी अन्य प्रतियोगी परीक्षा या शैक्षणिक या प्रशैक्षणिक परीक्षा की तैयारी करते हैं तो आप विभाग में रहते हुए अगर कर रहे हैं तो आपको क्या करना चाहिए, इसको हम समझेंगे कि सेवा काल के दौरान अगर आप जिस विभाग में कार्यरत हैं, मान लीजिए आप शिक्षा विभाग में हैं और शिक्षा विभाग में रहते हुए आप चाहते हैं कि आप पीजी की डिग्री हासिल करना चाहते हैं, तो आपको इस संबंध में ये होती है शैक्षणिक शैक्षिक परीक्षा। तो ऐसी स्थिति में आपको यहाँ पे दरअसल एक सामान्य सी जानकारी यानी कि सामान्य सी इंफॉर्मेशन देनी है आप जिस विभाग में कार्यरत है आपके संबंधित कार्यालय अध्यक्ष को कि मैं अमुक विश्वविद्यालय से अमुक डिग्री कर रहा हूँ। केवल इतनी ही जानकारी आपको देनी होती है। दूसरी होती है प्रशैक्षणिक। प्रशैक्षणिक मान लीजिए आपके पास बीएसटीसी है और आप ओपन यूनिवर्सिटी के माध्यम से बीएड करना चाहते हैं तो बाकायदा आपको इसकी अनुमति लेनी पड़ती है। अनुमति की प्रक्रिया हम आपको आगे समझाएँगे। उसके बाद में मान लीजिए आप पीजी कर रहे हैं और पीजी में भी अगर आपकी प्रायोगिक परीक्षाएँ हैं तो उसकी आपको अनुमति लेनी पड़ेगी, क्योंकि जिस परीक्षा के लिए आपको विशेष कुछ दिवस वहाँ कर रहकर या फिर कुछ कोर्स वर्क करना होता है तो उसकी अनुमति आपको विशेष तौर पर लेनी पड़ती है। मान लीजिए आप लेक्चरर है और पीजी और नेट होने के बाद में आप पीएचडी का प्रवेश लेते हैं, पीएचडी में प्रवेश लेते हैं, तो पीएचडी में जब आप प्रवेश लेंगे तो उस समय भी आपको वहाँ पे अनुमति लेनी पड़ेगी, ठीक है। और योग्यता अभिवृद्धि से संबंधित मान लीजिए आप थर्ड ग्रेड टीचर है या फिर सेकंड ग्रेड टीचर है और एमए आपके पास नहीं थी और एमए नहीं है तो आप प्रमोशन के लिए एमए करना चाहते यानी कि पीजी करना चाहते हैं, तो ऐसी स्थिति में आपको उसकी यहाँ पे अनुमति लेनी पड़ेगी, क्योंकि ऐसी स्थिति में जब आपकी योग्यता जोड़ी जाएगी तो उसमें वो अनुमति आवश्यक होगी, क्योंकि अगर आप अनुमति नहीं ले रहे हैं तो आपकी योग्यता वहाँ पे नहीं जोड़ी जाएगी। सामान्य तौर पर कोई डिग्री कर रहे हैं तो उसकी आपको सूचना देनी पड़ेगी और प्रशैक्षणिक यानी कि जो ट्रेनिंग से संबंधित जो डिग्री होगी उसकी आपको विशेष अनुमति लेनी पड़ेगी। और तीसरी है प्रतियोगी परीक्षा। प्रतियोगी परीक्षा मान लीजिए आप सेकंड ग्रेड है, फ़र्स्ट ग्रेड बनना चाहते हैं, फ़र्स्ट ग्रेड है, कॉलेज लेक्चर बनना चाहते हैं या फिर आरएएस का एग्ज़ाम देना चाहते हैं, तो उसमें दरअसल होता यूँ है, अक्सर ये देखा गया है कि अंतिम जो परीक्षा है, मान लीजिए आप सेकंड ग्रेड है और फ़र्स्ट ग्रेड का एग्ज़ाम दे रहे हैं, तो आपको उसके लिए अनुमति पहले लेनी पड़ेगी। और अगर आप इंटरव्यू की किसी परीक्षा की तैयारी के दौरान, जैसे कि उसके दो चरण है, तीन चरण है, तो अंतिम चरण जो उसका होता है उस दौरान आपको इसकी अनुमति आवश्यक रूप से लेनी होती है, क्योंकि अंतिम चयन पर ही आपको वहाँ से पद छोड़ना होता है। तो अंतिम चरण जो होगा वहाँ पे आपको अनुमति लेनी पड़ेगी। अब दरअसल जब आप किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं या फिर योग्यता अभिवृद्धि से संबंधित तैयारी कर रहे हैं या फिर कोई प्रशैक्षणिक परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, तो ऐसी स्थिति में आपको अपना जो अनुमति प्रमाण पत्र है या NOC लेनी है तो वो कैसे लेनी होती है, उसके लिए आपको एक अलग अलग फॉर्मेट आता है, उसमें आपको वो फॉर्मेट भरना है और वो पीओ के माध्यम से उसको फॉरवर्ड करवाना है और सीबीओ से प्रति हस्ताक्षर होंगे। उसके बाद में ये दरअसल जाएगा आपके अन नियुक्ति अधिकारी के पास। नियुक्ति अधिकारी मान लीजिए आप थर्ड ग्रेड हैं तो डीओ एलिमेंट्री आपका नियुक्ति अधिकारी होगा और सेकंड ग्रेड अध्यापक है तो आपका संयुक्त निदेशक आपका नियुक्ति अधिकारी होगा और अगर आप फ़र्स्ट ग्रेड यानी कि लेक्चरर है तो आपका निदेशक माध्यमिक शिक्षा बीकानेर आपका नियुक्ति अधिकारी होगा। इस प्रकार से आप आसानी से अलग अलग स्टेज के अनुसार अनुमति ले सकते हैं। अगर आप राज्य सरकार के किसी भी सेवा पद पर है और किसी भी प्रतियोगी परीक्षा या अन्य शैक्षणिक प्रशैक्षणिक प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो आपको लिए इस प्रकार से अनुमति लेना और इस बातों का विशेष आपको ध्यान रखना चाहिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।